जैश्री आंदुप्रदीश से हमारे साथ, स्वागत है आपका जैश्री? हाँ हाँ जी, सवाल कीजिए मैं लाइन में हूँ बताईए बताईए जी जी, बताईए जैश्री जी, बताईए हाँ बोली सवाल कीजिए, क्या जानना चाहती है? मैं ये जानना चाहती हूँ कि मैं आदुप्रदेश्री जैश्री बात कर्री हूँ हाँ ये जानना चाहती हूँ कि लेफ नेक में मतलब तरोट में लेफ सेड चोटा सा ब्लाइं पाइर आइड ब्लाइं है तो फुझा हुआ है इसका 3.1 साइज और ये डॉक्टर्स कहते हैं विमू करना पड़ेगा मैं ने जब से आपका प्रोग्रम देखा मुझे अच्छा वज़ा मुझे इसा वज़ा कि ये जनने की कोई आप दूस का कुछ बता दे तो मुझे अच्छा लगी गा एज बताईए जैशिरी जी एज बता दीजे अपनी मेरी एं 58 है ठीक है गौर से सुनिए कापी पैंसिल ले लिजे और जितना वजन मैं बताऊं इतना वजन लिखना हर चीज का देखिए चाहे थायराइड ग्लैंस हो या गले की कोई और तकलिफ वाइस बॉक्स की कोई तकलिफ या किसी को थायराइड हो तो थायराइड इससे बेश्टर लोगों का फाइदा हो जाता है लेकिन चार पांच महीने लगते हैं थायराइड की दवा चलना ही तो थायराइड की दवा लेते रहें अपने डाक्टर के सलहा के मताबिक और वो डाक्टर खुदी इसकी दवा कम करता जाएगा क्योंकि थायराइड कंटॉल होता गौन मौरिंगा 100 ग्राम आवला 100 ग्राम मेथी 100 ग्राम और सोडा खाने वाला 20 ग्राम इन सब को खुब बारिक पॉर्डर बनाई है और सुबह वो गोली जो आप खाते हैं उसके साथ या उसके बाद या उससे पहले गरम पानी से खा लिया करें एक बार और बहुत ज्यादा है तो दो बार भी ले सकते शाम को भी ले सकते पानी से लेना है यह मैटेरियल खतम होते होते आपको फायदा होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर से बात कर लेते हैं विपुल है हरियाना से हमारे साथ स्वागत है आपका जी विपुल सवाल कीजिए क्या जानना चाहते हैं मेरे फादर के बारें पूछना था जी पूछे जा मेरे फादर की उमर पैसक साल है मणम पैसक साल और आजि पैसक साल शिटी फाइग गियर तो उनके ना उल्टे पैर में गोड़े से निचे बड़ रह रहता है मणम इंके अभी दासिक दिन से अजिए अपना कुल्य से लेकर नीचे पैर तक दर्द आजिए जिनके ठीक है अच्छा देखिए विपुल जी खुब और से सुनिये इस उमर में यह दर्द तकरीबन सब लोगों को आता है किसी के सिर्फ पिंडली में किसी के कमर से नीचे तक पैर तक किसी के एक पैर में क अनकारी के मताबिक ये साइटिका कहलाता है गाउं में इसे लंगडी का दर्द भी कहते हैं ये इस मेरा आद में थोड़ा लंग करके चलने लगता है अगर दस दिन से एते हैं तो कोई भी दवा फायदा कर देगे अगर किसी को महीनों और सालों से है तो एक नस्खा बहुत अ आएं और सुबा और शाम खाने के बाद बगए चर्बी के दूस से या पानी से या जूस से जैसे आपके हालात हो दीजे और ये सो दो सो ग्राम ये गौन सिया जिसे कहते हैं काला गौन कड़वा होता है खतम होने से पहले अक्सर मरीज पूरी तरह ठीक हो जाता है वेस्ट ट्राइलेट घर में नहीं हो तो वह जरूर लगवाले नहीं तो उनको कोई फाइदा नहीं होगा वेस्टन कुर्सी वाला जू बात रूम होता है उस पर वह अपनी ज़रूरत पूरी करें तो उनको फाइदा मुम्किन नेक्सट कॉलर है हमारे साथ संतोश बिहार से है और इसके चलते जो है नक्सुबा सुबाइ अब जो हाफ मी एक पंपन भी आता है लिए ठीक है। है जो देगी शुगर वालों के लिए एक बहुत अच्छा नुस्खा है यह शुगर वाले बहुत परिशान हो जाते हैं, कोई जामनी खाया जाता है, कोई नीम खाया जाता है, कोई गुरुमार खाता है, कोई कुछ खाता है, कोई करेला खाता है, लेकिन ऐसी भी रो मेटेरियल है, जो बाकादा असर करता है, ये कम असर करती है, तो जैतुन का सिरका, मिलता मुश्किल से है, जैतुन का सिर्का, दो चम्मच सुबह नाश्टे के बाद, दो चम्मच रात को, एक गिलास पानी में मिला के, छोटा चाय का चम्मच पिया करें, और एक घंटा पैदल जुरू चला करें, और दिन में पांच बार गरम पानी पिया करें, तो आपकी डाइपटीज कंट्रॉल रह सकती है. जी, एक बार फिर से आप पूछेंगे अपना सवाल? जी, मेरा दादी मा का फैल एरिया हो गया है, पैर में उसका हमको इलाज करवाना है. किस तरफ है? किस तरफ है? पैर में है किया? जी, पैर में है. ठीक है. आपकी दादी मा हैं तो यकीना, 60-65 साल से ज़्यादा की हो सकती है. और देखिए, बड़ा आसान इलाज भी है. गॉन आता है, एक मौरिंगा का गॉन. गॉन मौरिंगा कहते हैं इसे. और यहाद दो सो गराम खरीदी आ, इसमें 200 गराम साफ मिलाई है, पाॉडर बना लीजे. और 100 गराम आमला मिलाई है. और 20 गराम खाने का सोडा, इसको को खुशव बारिक पाॉडर बना कर, आधा से एक चमच सुबा, आधा से एक चमच शाम, खाने से पहले देना बहतर है, अगर कभी भूल लिया तो खाने के बाद भी दे सकते हैं, एक छोटी चाय के चमच, तो ये जो मैटेरियल मैंने आपको बताया है, इसके खतम होने से पहले आपकी दादी मा का ये मर्ज ठीक ह होना मुम्किन है, तो बिलकुल आपकी दादी को जो परिशानी हो रही है, वो जरूर दूर हो जाएगी, ये नुसके जरूर अपना लेजेगा, जो अभी हकीम साहब ने आपको बताये हैं, एक बाद फिर से दर्श को आप सभी से यहाँ पे कहना चाहूंगी, अनुरोद कर ना चाहूंगी, जो भी कॉलर्स यहाँ पे कॉल लगा रही है, वो टीवी का बॉल्यूम बंद करके हमसे बात कीजिए, क्योंकि बहुत ही कीमती समय हमारा भी है, बहुत कीमती समय हकीम साहब का भी है, और बहुत कीमती नुसके आप लोगों को यहाँ पे बताये जा रही है तो टीवी का वॉल्यूम करके प्लीज यहां पे कॉल लगाए और साथी साथ हर एक नुस्का आप लोग नोट डाउन कर लीजी जिस प्रकार से यहां पे बता रही है हकीम सहाब वैसे ही आपको वो उपचार अपनाने हैं उठाना है नंबर्स पे कॉल करना है जो आप लोगों के सामने आपकी टीवी स्क्रीन्स पे लगातार दिखाये जा रही हैं आई ये बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉलर से हमारे साथ राधिश राम है बारण असी से स्वागत है आपका अलो जी अलो हकील साथ से बात करें जी आदाब फर्माइए राधिजी नमस्तार हा राधिश्याम बोलना है पर हमारे हाथ को आना जलन रहता है तर और में सुखा रहता है अच्छा डाइबटीज तो नहीं है आपको अच्छा डाइबटीज चेक कराई थी है आपने कभी है खाने के बात की है ठीक है चाह देखिए डाइबटीज होने के करीब है अगर 130 है तो डाइबटीज तकरीबन होने वाली जिसको कहते हैं यह प्रीडाइबटीज शुरू है और फिर करा लिजिए चाहें तो खाने के बात की जो शुगर है यानि खाली पेट की वो सौ के अंदर आ जाए तो बहुत अच्छा है और खाने के बात दो घंटे बात की अगर 140 के अंदर रहे तो बिल्कु ठीक है और मैं एक नस्खा बताता हूं आपको वो आप खरीद ले और शुरू करें और महीना दो महीना लेंगे तो आपको भी परिशानी ठीक हो जाएगी ऐसा मैं उमीद करता हूं देखे अलो वीरा आप जानते हैं अलो वीरा जैल मिलता है अलो वीरा आप जानते हैं जगा जगा पैदा होती है अलो वीरा का सिर्का होता है अलो वीरा का सि जब मच रात में एक गिलास पानी में डालकर पी के सो जाया करिए आपकी ये बीमारी ठीक होना मुम्किन है ये बात कर लेते हैं अगले कॉलर से गंगा राम है करनाटक से हमारे साथ स्वागत है आपका गंगा राम जी बताएए जी अच्छे देखा ये गया है कि जिनको चिकन गुनिया हुआ उनका दर्द आज भी मुझूद है अगर उन्होंने कोई आहरवेदी की युनानी इलाज नहीं लिया अब एक दो महीने ये युनानी इलाज करें और युनानी इलाज ये है कि सौफ सौट जीरा अजवाइन फिर लिख लीजाब सौफ सौट जीरा अजवाइन छोटी हड फिर बोलता हूँ सौफ सौट जीरा अजवाइन छोटी हड और गौंसिया गौंसिया मतलब काला गौंद ये मुश्किल से मिलेगा और नकली भी बहुत मिलता है काला गौंद इन सब को सौशो गिराम लेके पाउडर बना लें और एक एक गिराम सुबा शाम पानी के साथ और गरम पानी पीए तो बहुत अच्छा है दिन में पांच बार गरम पानी पीज़े दो बार ये दवा खाईए एक एक गिरा मतलब एक कैपसूल बड़ा हता है उसकी बराबर खाईए ये मैटेरियल खतम होने से पहले आपका ठीक होना मुम्किन ह नेक्स्ट कॉलर है कुलदीब भटिंडा से हमारे साथ स्वागत है कुलदीब आपका नमस्कार और कोई परिशानी इसके अलावा उनको ना बस नहीं है यह है ठीक है दिए एक बहुत अच्छी दवा है जो अगर आप आज से शुरू करेंगे तो आज से ही आपको फाइदा शुरू होना लगेगा ऐसा उसका रिजल्ट है एक विलेंगर आता है जिसे बहुत कम लोग जानते हैं दिए गन्रे का सब जानते हैं अंगूर का सिर्का सब जानते हैं। जैतून का सिर्का आता है बज़े जैतून का सिर्का ले लिजें दो या तीन चम्मथ छोटे चाय के चम्म्थ एक गिलास पानी मिलाकर अपनी को अपनी मम्मी को पिलाईए। आज से शुरू करेंगे तो आज से इनको बहुत गफलत की नींद आएगी और सुकून मिलेगा दिमाग को बहुत सुकून देती है बस रात में पिलाईए और उनको पहले दिन से फायदा होना मुम्किन है तो देखिए कुलदीब जी पहले दिन से ही उनको फायदा हो जाएगा आपकी मम्मी को बहुत अराम हो जाएगा ये जो बेश कीमती आप लोगों को दर्श को नुसके बताया जा रही हैं आपको बस उन्हें पॉलो करना है देखिए फिर आप लोग कैसे अपने आपको स्वस् सूस रखेंगे ही साथी साथ आपके चेहरे पर मुस्कान ही मुस्कान रहेगी देखिए कितने सारे कॉलर्स ऐसे आए हैं जो अपनी मम्मी को लेके परेशान है जो अपने पिताजी को लेके परेशान है जो अपने बच्चों को लेके परेशान है क्यूं क्यूंकि आप कोई भी रोग कितना भी बड़ा क्यू ना हो जब आप वो बाते अपनाते हैं जो हकीम सहाब आपको यहाँ पे बताते हैं तो नश्टिती आपकी बिमारी खत्म हो सकती है लेकिन धीरे धीरे करके आप लोगों को थोड़ा सा ध्यरे रखना होगा थोड़ा सा सहीम आप लोगों को रखना होगा बाकि अगर आप लोग इस कारक्रम से जुरना चाहते हैं कोई भी प्रश्ण करना चाहते हैं रोक संबन्धी तो आप लोग फोन उठाए इनी नमबर्स पे संपर्ग साथ के जो आप लोगों के सामने आपकी टीवी स्क्रीन्स पे लगतार फ्लैश किये जा रही है